Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत knitting pattern लेकर आई हूँ। इस पैटर्न को आप जेंट्स sweater के लिए बना सकते हैं। अगर आप कोई लेडीज़ कार्डिगन बना रहे हैं तो उस पर भी डिज़ाइन का यूज़ कर सकते हैं। baby sweater के बहुत ही प्यारा design है। अगर कोई स्कार्फ या मफलर बना रहे हैं या कोई ब्लैंकेट बना रहे हैं तो उस पर भी इस design का यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हम इस design के फंदे और निडल देखेंगे कि हमने इसमें कौन सा निडल और कौन से फंदे लिए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं design बनाना। यहाँ पर हमने जो फंदे लिए हैं वो टू के मल्टीपल में ले लेने हैं। देखिए two plus two plus two और लास्ट में आपको सिर्फ वन स्टिच ऐड करना है तो आपका design सेट हो जाएगा। राइट साइड से बॉर्डर बनाने के बाद रो वन बिनेंगे। नीडल मैंने ली है यहाँ पर three point seven five M M की। आप नाइन नंबर और टेन नंबर की नीडल से बना सकते हैं। राइट साइड से शुरू करेंगे, एक फंदे को स्लिप करेंगे, दो फंदों का design है। ऊन को अपनी तरफ करते हुए एक फंदा उल्टा बिनेंगे, ऊन को पीछे करेंगे, एक फंदे में तीन फंदे बनाएंगे। देखिए ये एक फंदा है, इसे एक बार सीधा बिना, एक बार ऊन को आगे की तरफ लाएंगे और फिर से इसे सीधा बिन देंगे। अब ये जो हमने तीन फंदे बनाए हैं इसे हम जो हमने फंदा बिना था उसके साथ मिला लेंगे। अब यहाँ पे हमारे चार फंदे हो गए। चारों फंदों को हम एक साथ बीच में से निडल लेते ऐसे सीधा बिन देंगे। देखिए ऐसे निडल ली चारों फंदों के बीच में से और एक बार सीधा बिन देंगे। अब यही दो फंदे आपको फिर से रिपीट करने हैं। एक फंदा उल्टा बिनेंगे। अब एक फंदे को हम तीन बार बिनेंगे, यानी कि एक बार हम इसे सीधा बिनेंगे, ऊन को अपनी तरफ लाएंगे ऐसे, फिर से इसे सीधा बिनेंगे। अब इन तीनों फंदों को हम जो हमने फंदा बिना था उसके ऊपर ही रख लेंगे, यानी कि उसी के साथ मिला लेंगे। चार फंदे हो गए। अब इस वाली नीडल से हम इसे बीच में से लेंगे, सभी फंदों के बीच में से ऐसे, और एक बार इसे सीधा बिन देंगे। यही दो फंदे हम फिर से रिपीट करेंगे। एक फंदा उल्टा, एक फंदे को तीन बार बिनेंगे, एक, दो, तीन। तीनों फंदों को बिने वाले फंदे से मिला लेंगे। चारों फंदों को एक साथ बिन देंगे। अब यहाँ पे चार फंदे हो गए। एक फंदा जो हम बिन रहे थे और तीन फंदे जो हमने बिने थे एक साथ बिन के एक बार हम इसे सीधा बिनेंगे और चारों फंदों को छोड़ देंगे। यही दो फंदे फिर रिपीट करेंगे। एक फंदा उल्टा, एक फंदे को तीन बार बिना, एक आप इस तरीके से भी बिन सकते हैं, देखिए ऐसे, और इस तरह आगे से ऊन लाकर इसे ऐसे भी बिन सकते हैं। तो तीन ही फंदे बनेंगे आपके। तीनों फंदों को आपको जो बिने वाले फंदे के साथ मिला लेना है और एक साथ बिन देना है, यानी कि चारों फंदों को एक साथ एक बार बिन देना है सीधा।
अब यहाँ पर देखिए हम एक बार इस डिज़ाइन को और बनाना सीखेंगे। एक बार एक फंदे को उल्टा बिनेंगे, एक फंदे को हम तीन बार बिनेंगे, एक, दो, तीन। तीनों फंदों को बिने वाले फंदे के साथ मिलाकर चार फंदों को एक साथ बिन देंगे। बीच में से निडल लेते हुए एक साथ सीधा बिन देंगे एक बार। अब ये वाला फंदा जो है ये हमारा डिज़ाइन सेट करने का, इसे उल्टा बिनेंगे। एच के फंदे को सीधा बिनते हुए रो वन कंप्लीट कर लेंगे। रो सेकंड आ जाएगी हमारी रॉन्ग साइड की तरफ, एक फंदे को हमें स्लिप करना है। अब देखिए ये वाला जो हमारा राइट साइड से सीधा बिना उल्टा बिना गया था, ये रॉन्ग साइड से सीधा हो जाएगा, तो इसे हम सीधा बिनेंगे। अब ये वाला फंदा हमारा उल्टा बिना जाएगा, तो यहाँ पर हमें रॉन्ग साइड पे बिनना है, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, ये देखिए ये सीधा फंदा है, एक फंदा उल्टा। तो रॉन्ग साइड की रो सेकंड हमें पूरी इसी तरीके से कंप्लीट करनी है, एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा। ये जो सीधा फंदा दिखाई देगा आपको उसे सीधा बिन देना है, जो उल्टा दिखाई देगा उसे उल्टा बिन देना है। तो यहाँ पे हमने अपनी सेकंड रो जो है वो कंप्लीट कर ली इस तरीके से। अब देखिए रो थर्ड पर आएंगे हम, पहले फंदे को स्लिप करेंगे। तो यहाँ पर हमने पहला फंदा उल्टा बिना था रो वन में और दूसरे में डिज़ाइन डाला था। अब की बार हम पहले फंदे में डिज़ाइन डालेंगे, तो हम इसे तीन बार बिनेंगे, एक बार एक बार सीधा बिनेंगे, फिर एक बार हम सीधे की तरफ से ऊन लाते हुए फिर से इसे सीधा बिन देंगे, तो तीन फंदे बन जाएंगे। तीनों फंदों को हमें फिर से बिने वाले फंदे के साथ मिला के चार फंदों को <clears throat> एक साथ बिन देना है। चारों फंदों को छोड़ देंगे। अब जो हमने जिस राइट साइड में हमने रो वन पे जो पहले डिज़ाइन डाली थी उसको अब हमें उल्टा बिन देना है रो थर्ड पर। देखिए ये हमने उल्टा बिना था, ये इस पे डिज़ाइन डाली थी। अब की बार हम उल्टे वाले फंदे पे डिज़ाइन डालेंगे, यानी कि तीन बार बिनेंगे, तीन बार बिना, तीनों फंदों को बिने वाले फंदे के साथ मिला के सीधी तरफ से ही दोनों चारों फंदों के बीच में से सिलाई लेकर एक बार सीधा बिन देना है। अब जो रो वन में हमने जिस फंदे पे डिज़ाइन डाली थी, रो थर्ड पे हमें उसे उल्टा बिन देना है। अब यही दो फंदे हम बार बार रिपीट करेंगे। एक फंदे में हम तीन बार फंदों को बिनेंगे, तीनों बार सीधा ही बिनना है। फिर बिनने वाले जो फंदे, जो आप फंदा बिन रहे थे उसी के ऊपर इन तीनों फंदों को मिला के एक साथ बीच में से निडल लेकर सीधा बिन देना है। देखिए ऐसे।
एक फंदा उल्टा बिनेंगे। फिर एक फंदे में तीन फंदे बना के तीनों फंदों को बिने वाले फंदे के साथ मिला के चारों फंदों को एक साथ बिन देंगे एक बार सीधा। तो बहुत ही इजी नीटिंग पैटर्न है, अगर आप बिगनर हैं तो भी आप इस डिज़ाइन को बहुत ही ईजिली बना लेंगे। यहाँ पे देखिए हमने एक बार सीधा बिन दिया है और एक फंदे को उल्टा बिन देना है। अगर आप कोई बेबी फ्रॉक बना रहे हैं तो उसके उसके जो घेर होता है उस पर इस डिज़ाइन को बनाएंगे तो बहुत ही प्यारा बनकर आता है डिज़ाइन। तीन फंदों को हमें बिनना है एक फंदे में, फिर चारों फंदों को मिला के हमें एक साथ सीधा बिन देना है। देखिए इस तरीके से। अब फिर से हम एक फंदा उल्टा बिनेंगे। इस वाले फंदे पे अब हमारा डिज़ाइन आएगा तो इसे हम तीन बार बिनेंगे, एक, दो, तीन। तीनों फंदों को हमें बिने वाले फंदे के साथ मिलाकर एक साथ चारों फंदों को लेकर एक बार सीधा बिन देना है। लास्ट के फंदे को सीधा बिन के रो को कंप्लीट करेंगे। रो थर्ड हमारी कंप्लीट हो गई है। रो फोर आ गई है, रॉन्ग साइड की फोर आएगी। रॉन्ग साइड की फोर हमारे फर्स्ट फंदे को स्लिप करते हुए शुरू करेंगे। अब यहाँ पर हमारा देखिए ये वाला फंदा उल्टा हो जाएगा और एक फंदा हमारा सीधा हो जाएगा ये वाला। अब हमारा पूरा ऐसे जाएगा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। रो सेकंड की तरह ही हमारा रो था जो फोर है वो कंप्लीट होगा। और ये जो पैटर्न है ये फोर रो रिपीट पैटर्न है। यहाँ पर जो आपका डिज़ाइन है वो सेट हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। फोर रो रिपीट पैटर्न है, आपको टू के मल्टीपल में स्टिच को लेना है, प्लस में वन स्टिच लेने से आपका डिज़ाइन सेट होगा। बहुत ही ईजी, बहुत ही प्यारा पैटर्न है। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर किया कीजिए। यहाँ पे हमारी जो रो है फोर कंप्लीट हो गई है और हमारा देखिए इस तरीके से डिज़ाइन बनकर आया है। ये मैंने डार्क कलर में आपको बना के दिखाया है और ये ग्रीन डार्क है तो ये भी अच्छा कलर है। देखिए दोनों ही डार्क कलर में ज़्यादा प्यारा लगता है, लेकिन आप इसे लाइट कलर में बनाएंगे तो भी बहुत अच्छा लगेगा। आप इसे सभी वुलन प्रोजेक्ट पे यूज़ कर सकते हैं और आप इसे तकरीबन सभी एज ग्रुप के लिए जो भी वुलन प्रोजेक्ट बना रहे हैं उसको यूज़, उसमें इस डिज़ाइन को यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही नीटिंग अच्छा पैटर्न है। ये देखिए इस तरीके से आता है, काफ़ी खिला हुआ पैटर्न है, यानी कि बहुत ढीला बनकर आता है, तो आपको इसमें फंदे ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है, दो चार फंदे कम ही लीजिए। I hope आपको डिज़ाइन समझ में आया होगा। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।